जय हिंदू राष्ट्र। एक सामान्य बात है, परंपरा है ये भारत की कि किसी की मृत्यु पर प्रसन्नता व्यक्त नहीं करते। ऐसा कहा जाता है। ऐसी घटनाएँ हैं कि किसी परिवार में मृत्यु हो गई तो उसके पड़ोस में विवाह होना था तो लोगों ने विवाह वहाँ से बारात नहीं चढ़ाई अपने घर से, किसी मंदिर से चढ़त कर दी या कहीं और दूर से किसी और कार्यक्रम स्थल से किसी हॉल में बुक करके वहाँ से काम किया कि जिस परिवार में कष्ट हुआ है उसके दुखों को बढ़ाने की कोई अपनी तरफ से कोशिश ना हो। मेरे ही परिवार में मेरे मेरे सगे मामा का देहांत हो गया था, हमारे परिवार में विवाह हुआ था और बड़ा विवाह के बाद बहू आई तो उत्सव होता है, तो वो सारा बंद कर दिया गया था। कह के कि वो उसकी तबीयत ठीक नहीं, क्योंकि माँ को बताया नहीं गया था कि उनके भाई नहीं रहे, तो स्वास्थ्य ठीक नहीं, फलाना नहीं, ऐसा करके टाल गए थे। ये बात ठीक है और ये शिष्टता भी है, मानवीयता भी है। तो फिर प्रतिवर्ष दशहरे पर रावण, कुंभकर्ण, मेघनाद, इनके पुतले जलाने का क्या मतलब है? ये होता है हर वर्ष, कोई ऐसी चीज़ तो नहीं है कि जब भी छिपी हो। दशहरे के दिन सुनते हैं कि मुलायम सिंह जी का, मुझसे बड़े थे आयु में, तो मुझे इतना सम्मान करना चाहिए और ये सामान्य शिष्टता है। उनका शरीर शांत हो गया था मगर वेंटिलेटर पर खींचा गया। किसी के शायद मन में ये बात आई होगी कि दशहरे के दिन मरेंगे तो फिर प्रभु राम को के भक्तों को कष्ट दिया तो दशहरे के दिन उनके प्राण निकले टाइप की कोई बातें ना उठी। कुछ इस तरह की कानाफूसियाँ हैं। राजनीति में साथ निभाने के अद्भुत धनी, जो साथी है उसके कंधे पर हाथ हमेशा रखा, हमेशा मदद की। कुछ ऊटपटांग काम किए मायावती जी पर, जो लखनऊ का गेस्ट हाउस कांड है कि उनके, उनको वहाँ से निकाल कर बाहर घसीट के और उनके कपड़े फाड़ना और ये सब करना, ऐसा कहते हैं लोग कि उनके इशारे पर हुआ। बहरहाल राजनीति में शत्रु मित्र कोई बहुत दूर तक नहीं चलते। उन्हीं की पार्टी के साथ मायावती जी ने फिर आप आत्मीयता बनाई।
ये सब हुआ। बहरहाल जो जो कुल मिलाकर उनके ऊपर बड़ा आरोप है वो ये कि अयोध्या में राम भक्तों पर उन्होंने गोली चलवाई और 28 लोग मारे, ऐसा उन्होंने स्वयं कबूल किया। उनकी वीडियो मैं अभी आज दिन में ही देख रहा था कि वो भाषण दे रहे हैं और कह रहे हैं कि बहुत आवश्यक था, ज़रूरी हो गया था। मुसलमान लड़कों के हाथों में हथियार आ गई थी। मैं आज बता रहा हूँ कि लोगों ने हथियार उठा लिए थे। मुलायम सिंह जी या इस मानसिकता के लोगों को जो चिंता सता रही है या जिसका वो ड्रामा करते हैं, ये चिंता तो गांधी को भी थी। ये चिंता तो 1500 वर्ष से सारे संसार को है, क्योंकि ये मानसिकता ही ऐसी है। ये सशस्त्र रहकर सारे लोगों के साथ अन्याय करती हुई, उद्दंडता दिखाती हुई, दर्प दिखाती हुई और अपने आप को राजसी मानसिकता की, सैतालीस में जो विभाजन हुआ है पूज्य मातृभूमि का, वो विभाजन किसी और कारण से नहीं मांगा था। उसका आधार यही था कि हम मार्शल रेस हैं, हम बादशाहत करने वाले लोग हैं, हम तुम्हारे साथ नहीं रह सकते, हम, हमको अपना देश चाहिए जहाँ हमारी चले। इस दर्प से भरी हुई है तो उसके इस दर्प को तोड़ना आवश्यक है या उसके सामने पूछ हिलाना? और उसको संतुष्ट करने के लिए 28 या छप्पन, जैसा वो कह रहे थे कि अटल बिहारी वाजपेयी ने छप्पन कहे, जितने भी, क्योंकि मैंने नब्बे के उस संघर्ष के बाद अस्पताल हम लोग गए थे, मैंने वहाँ सैकड़ों लोगों टाके लगे हुए, चोटें लगी हुई, ज़ख्म खाए हुए, गोलियों के ज़ख्मों से पड़े हुए लोग मैंने स्वयं देखे हैं। सैकड़ों लोगों पर भयानक प्रहार हुए। ये घटना क्या थी, इस पर थोड़ी सी बात करना चाहूँगा, लोगों को इतिहास पता लगना चाहिए। कांग्रेस के एक मिनिस्टर रहे हैं, मुरादाबाद से एमएलए थे वो, दाऊद एल खन्ना। उनका उत्तरार्ध था, राजनीति में सक्रिय नहीं थे, कांग्रेस में सक्रिय नहीं थे, बिल्कुल शांत थे। और मुरादाबाद के राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के विभाग प्रचारक थे दिनेश चंद्र त्यागी। उनसे उनका अच्छा परिचय था। उन्होंने दिनेश चंद्र त्यागी जी को ये सुझाव दिया कि राम जन्मभूमि, कृष्ण जन्मभूमि और काशी विश्वनाथ के मंदिरों का आंदोलन चलना चाहिए। सामान्य हिंदुओं को तो पता भी नहीं था कि इन मंदिरों की स्थिति ये है कि यहाँ मस्जिदें बनी हुई हैं या ईदगाह बनी हुई है। लोगों को पता ही नहीं था, इसका ध्यान ही नहीं था। राष्ट्र के मान बिंदुओं को इस बुरी तरह से पददलित किया गया, रौंदा गया, इसका ध्यान राष्ट्र को नहीं था।
दिनेश चंद त्यागी जी की समझ में ये बात आई, विचार आया और उन्होंने संघ के वरिष्ठ लोगों से बात की। देवड़े जी उस समय क्षेत्र प्रचारक थे, उनसे बात हुई, उनकी स्वीकृति से फिर ये तय हुआ कि एक संगठन बनेगा। हिंदू जागरण मंच करके संगठन बनाया गया। दिनेश चंद त्यागी पश्चिम उत्तर प्रदेश के उसके संगठन मंत्री, ये संयोजक बनाए गए। मैं उनके साथ प्रदेश का प्रचार सचिव करके संलग्न था। इसके प्रत्यक्ष बिल्कुल आँखों देखी जानकारियाँ जो दे सकता हूँ मैं, और भी कुछ लोग होंगे मगर मैं निश्चित रूप से। और कार्य पद्धति ये तय की गई कि कुछ हिंदू सम्मेलन किए जाएंगे, कार्यक्रम किए जाएंगे। मुरादाबाद में हिंदू सम्मेलन हुआ, बिजनौर में हिंदू सम्मेलन हुआ, फिर काशीपुर में हिंदू सम्मेलन हुआ, मुजफ्फरनगर में बड़ा हिंदू सम्मेलन हुआ। ये जो विजय कौशल जी आजकल कथा वार्ता करते हैं, ये उस समय संघ के जिला प्रचारक थे। बहुत ज़ोरदार कार्यक्रम हुआ, हज़ारों लोग, एक लाख लोगों का दावा है, एक लाख लोग तो नहीं, मगर हाँ पचास पचपन साठ हज़ार लोग उस कार्यक्रम में थे। संघ के सरसंघ चालक रज्जू भैया उसमें उपस्थित थे। बहुत ज़बरदस्त कार्यक्रम था। यहाँ से हिंदू समाज को ये बताना कि हमारे मानबिंदु, हमारे जो मुख्य केंद्र हैं वो मस्जिदों की शक्ल में हैं, उन पर हमले हुए हैं और उनको पददलित कर दिया गया और उन पर मस्जिदें बना दी गई हैं। मथुरा में तो ईदगाह बनी हुई है। यहाँ से बात शुरू हुई। ज़ोरदार उत्तर प्रदेश में कार्यक्रम चल रहे थे, सब कुछ हो रहा था। कुछ दिन तक ये सब बातें बढ़ती रहीं। आगे एक घटना ऐसी घटी जिसने राजनीति का भारत की रुख ही मोड़ दिया। शाहबानो का फैसला आ गया। शाहबानो को उसके पति ने तलाक दे दिया, निकाल के बाहर करा। उसके बच्चे थे और उस शाहबानो सिक्सटीज़ में थी, मतलब जीवन के उस पड़ाव पर थी जहां रोज़ी रोटी के लिए भी उसकी दुर्गत हो जाए। तो उसने मुकदमा किया और कुछ सौ डेढ़ सौ रुपये, कुछ एक सौ बासठ रुपये, ऐसा कुछ एग्जैक्ट ध्यान नहीं है मुझे, उतने पैसे महीना देना कोर्ट का आदेश हुआ। सारे भारत में हंगामा मचा दिया इस्लामी लीडरशिप ने। मुस्लिम पर्सनल लॉज में हस्तक्षेप हो रहा है, कोर्ट कौन होती है हमको यह आदेश करने वाले कि हमने अगर अपनी बीवी को तलाक दे दिया है तो इसका पैसा हमको देना पड़ेगा, उसके जीवन यापन की व्यवस्था हमारी है नहीं है, इस्लाम ऐसा नहीं कहता, इस्लाम यूँ कहता है, उसमें फलाना। खूब हंगामा हुआ और एन डी तिवारी और दूसरा ये अर्जुन सिंह, इन दो नामाकूल लोगों ने राजीव गांधी को पटा लिया या दबोच लिया और फैसला पलटवा दिया। आरिफ मोहम्मद खान साहब उस वक्त मिनिस्टर थे, वो शाहबानो के पक्ष में बड़ी पैरवी कर रहे थे, इस्लामी दृष्टिकोण से पैरवी कर रहे थे। उन्होंने तंग आकर इस्तीफ़ा दे दिया।
आरिफ मोहम्मद केंद्र में मंत्री थे, उनको उन्होंने राजनीति छोड़ दी और सामाजिक कार्यों में लगे। अब एकदम से इसके विरोध में हिंदू चौंक गए कि सैंतालीस में अभी भारत का विभाजन हुआ है, पचास साल नहीं हुए विभाजन हुए, इस्लामी हमारे केंद्रीय राजनीतिक दल को बाध्य कर सकते हैं अपनी शर्तों पर चलाकर, कोर्ट का डिसीजन पलटवा सकते हैं। हिंदू बिलबिला गए। अब समस्या आई कि हिंदू बहुत नाराज़ हैं, क्या करें। उस समय पता नहीं कांग्रेस में किसने कराया था कि राम जन्मभूमि के सिलसिले में आंदोलन हो ही रहा था, उसका ताला खुलवाने की कोर्ट में किसी ने, वकील ने लोकल, वो कांग्रेस के इशारे पर ही हुआ था कि कौन किसके आदेश से ताला लगाया गया है। अब वो इतनी पुरानी सन पचास से पहले की फ़ाइल किसी के पास थी नहीं, फ़ाइल में वो डिटेल नहीं थी या पेपर नहीं था, बहरहाल ताला खोलने का घोषणा हो गई। एकदम से हिंदू हिलोर, इस हिंदू हिलोर के कि राम जन्मभूमि यानी बाबरी मस्जिद का ताला खोल दिया गया, राम भगवान राम के दर्शन शुरू हो गए। मैं स्वयं, मेरे पिता कांग्रेसी थे, वो जीवन में कभी उन्होंने भाजपा को वोट नहीं दिया, जनसंघ को वोट नहीं दिया। मेरा पूरा घर बड़ा ज़ोरदार बड़ा घर है हमारा, पूरा घर उन्होंने बिल्कुल मेरी बहन की विवाह में सजवाया था। या उस दिन, मैं उस दिन काशीपुर में भी नहीं था, हम लोग तो भागा दौड़ी में थे। पूरा घर बिजली से सजवाया गया, एक हिलोर होली खेली गई, जुलूस निकले, अब मार के उत्साह हिंदुओं का देखने वाला था। अब वो ये मामला हिंदू मुस्लिम तनातनी का बन गया। राम जन्मभूमि का मुद्दा मुसलमानों को सता रहा था, शाहबानो हिंदुओं को सता रहा था। ये कांग्रेस की बेवकूफ़ियों से मामले इतने बिगड़े या इतने बने, दोनों बातें कही जा सकती हैं, क्योंकि राष्ट्र को पता लगना चाहिए उसके साथ अतीत में क्या हुआ है। तो इसके लिए जो साधन आज सोशल मीडिया पर आया है और जिसके कारण हम लोग सब बात कर रहे हैं, इन इनकी शुरुआत उसी ज़माने से है। ये तभी से मीनाक्षीपुरम का धर्म परिवर्तन और और चीज़ें और राम जानकी यात्रा और गंगा जल की यात्राएँ वगैरह वगैरह, कई सारे चरणों में विश्व हिंदू परिषद इत्यादि कई संगठनों ने इस पानी को खौलाया है। ये लगातार चलता रहा। अब दिनेश चंद्र त्यागी के हाथ से या हिंदू जागरण मंच के हाथ से ये आंदोलन विश्व हिंदू परिषद को सौंप दिया गया। इस पर थोड़ा आपस में बदमजगी भी हुई, बेचैनी भी हुई और दिनेश चंद्र त्यागी हिंदू जागरण मंच छोड़कर संघ संघ से दूर चले गए और हिंदू महासभा उन्होंने ज्वाइन कर ली। बहरहाल, अब मैं उसी विषय पर आता हूँ। तो राम जन्मभूमि का जो मामला था वो लगातार विश्व हिंदू परिषद कुंभों में इसकी बात उठा रही थी और उसने घोषणा कर दी कि हम कार सेवा करेंगे। कार सेवा करने के लिए राम जन्मभूमि परिसर में ही राम, उन्होंने अपनी ज़मीन खरीद ली और उस पर कार सेवा करने के लिए लाख लोग इकट्ठे करे, पहुँचे। मुलायम सिंह जी, इंटेंशन ये थी, सीधी सी बात, कि हिंदुओं के पक्ष के लिए एक हिलोर क्रिएट की जाए। इसका लाभ जनसंघ को भी मिलेगा, भाजपा को भी मिलेगा, इसका लाभ इसको भी मिलेगा, उसको भी मिलेगा, सब। मगर कुछ लोग ऐसे भी थे जो इसका, इसकी ताक में थे कि इससे हमारा हित कैसे हो। मुलायम सिंह उनमें से थे। उन्होंने तखमीना लगाया कि मैं यादव वोटों का तो अधिकारी हूँ। यादव मूलतः योद्धा जाति है और इस्लामियों से ज़ोरदार टकराते रहे हैं। आपको ध्यान होगा बिहार में एक समय बड़ा ज़ोरदार दंगा हुआ था, भागलपुर में बहुत तगड़ा दंगा हुआ था। दंगा ऐसे हुआ था कि भागलपुर में शहर में जो लड़के रहते थे उनके हॉस्टल पर हमला किया दीनदारों ने और लोगों को मारा। इसकी जानकारी मिली तो उसके बाद लोगों ने फिर जो मार पिलाई है, तबीयत से ठीक किए हैं, वो मार यादवों ने लगाई थी। वो पूरी यादव बेल्ट है, उन्होंने मारा था। उन यादवों को इस्लामियों के साथ जोड़ना, उनके गठजोड़ बनाने के काम, ये दो पाप हैं। एक मुलायम सिंह जी जिम्मेदार हैं, दूसरे के लिए चौधरी चरण सिंह जिम्मेदार हैं। जाट बेसिकली आर्य समाजी जाति है। चरण सिंह जी स्वयं आर्य समाजी थे, दैनिक यज्ञ करते थे। उन्होंने जाटों को लेकर इस्लामियों के साथ राजनीति तैयार की। योद्धा जाति को, जो हिंदू समाज की पौरुषवान जाति है, उसको इस्लाम के सामने समर्पण करने की तैयारी करा दी। बहरहाल इन लोगों ने ये सोचा तो राम जन्मभूमि आंदोलन में हिंदू इकट्ठे होंगे।
इनको रोकना है, इन पर प्रहार करना है, इनको पीड़ित करना है, इनका उत्पीड़न होना है। उस उत्पीड़न से क्या लाभ होगा? इस्लामी अपने आप को बाबरी मस्जिद से जोड़े बैठे हैं। बाबरी मस्जिद बाबर एक आक्रमणकारी ने बनवाई थी। ये सिद्ध हो गया ना। कुछ दशक लगे इस बात को होने में। उस मस्जिद के नीचे चौरासी खंबे कसौटी पत्थर के निकल आए। बारह मस्जिद गिरने के बाद, विवादित ढांचा जो भी नाम लेना चाहे उसके गिरने के बाद वाराह की मूर्ति निकली, दुनिया भर की चीज़ें निकल कर आई मंदिर की। कुछ भी झूठ बोलिए कि बौद्धों का काल था, इससे पहले उन्होंने बनाया था, उसने बनाया था, फलाने ने किया था। के के खान और सारे लोग उसमें इन्वॉल्व थे और कोर्ट के इस, इस कोर्ट ने जो ये आ, उस उस इसकी जाँच करने के लिए जो टीम बनाई थी उसमें आदेश था कि इसमें एक तिहाई मुसलमान कारीगर होने चाहिए। मुसलमानों के सम्मिलित होने के साथ ही ये सब कुछ हुआ है। जिस कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया है, पाँच जजों की बेंच थी, उसमें एक मुसलमान था। एक मत से फैसला आया है। मगर इन लोगों की ये इसमें धीरज नहीं था, कोर्ट में तो मुकदमा चल ही रहा था। इन्होंने तय किया कि इन कार सेवकों को जो इकट्ठे होंगे उनको प्रताड़ित किया जाएगा। मैं स्वयं, हम लोग यहाँ से काशीपुर से निकले, मैं सिख के वेश में था, दाढ़ी थी मेरे चूँकि, तो कुर्ता पजामा और पगड़ी दाढ़ी पहन के ट्रेन पर पुलिस वाले घूम रहे थे रेलवे स्टेशन पर, और मुरादाबाद तक पहुँच गए। उसके बाद तो निकल ही जाना था। लखनऊ से आगे कुछ जगह बताई गई थी कि जहाँ पर हम लोग उतरेंगे और वहाँ से पैदल जाना होगा। हर स्टेशन पर, छोटे बड़े स्टेशन पर पुलिस वाले आते थे, खटखटाते थे, कहते थे दो तीन लोग नीचे निकल आओ। सबको मालूम था ये कार सेवक हैं, क्योंकि हर व्यक्ति के पास कंबल था, सबके पास एक झोला था, खाने के लिए दो दो तीन समय के चने वगैरह कुछ खाने पीने का सामान होता था, पानी की बोतल थी, दिखाई दे रहा था सबको। और सबकी एक औसत आयु थी, बीस बाईस वर्ष से लेकर तीस पैंतीस वर्ष तक के सारे लोग थे। कुछ सीनियर्स भी थे उसमें, भाजपा के लोग थे सीनियर्स भी, बाकी सामान्य लोग थे। हर स्टेशन पर ये हो रहा था। फिर एक जगह जंगल में बड़ी ज़ोर से विसल बजी और ब्रेक लगे गाड़ी के। ये संकेत था कि यहाँ से पैदल निकलना है। हम लोग आधे से ज़्यादा उतर गए, शायद कुछ आगे भी उतरे होंगे। और फिर गांव-गांव होते हुए चार दिन में हम अयोध्या पहुँचे। लोगों के उत्साह का अनुमान नहीं लगाया जा सकता। ऐसे लोग जिनके पास खाने के लिए दो बोरी मक्का है साल भर की, पूरी एक बोरी मक्का भून के पॉपकॉर्न जैसे बनते ना, बना के लोगों को खिला दी। उसकी बूढ़ी माँ कह रही है, भैया राम जी को इस बार मुक्त करा भी ना लौटना नहीं।
लोगों के मन में उत्साह था। कहाँ से हम लोगों को तो रास्ता भी नहीं पता था, कहाँ से जाएँगे। तो लोग ले जाने वाले, लोग बताने वाले, गाँव के स्थानीय अगले गाँव तक छोड़ कर आएँगे। अगर कहीं कोई पुलिस की गश्त होगी तो एकदम गन्ने के खेतों में छुपा देंगे और अरहर के खेत थे और इसमें इसमें बैठ जाओ, ये कर लो, सारी बताने वाले लोग थे। हम इस तरफ़ से सरयू के पार वाले, यानी पुल के पार वाले हिस्से में पहुँचे। सरयू के पुल पर पुलिस का पहरा था। जिस दिन कार सेवा होनी थी वहाँ से, जिस दिन गोली चली है, पुल पर भी गोली चली। मेरे साथ के कई लोगों के गोली लगी। हम लोग तो पुल पर थे, शहर की खबर हमको नहीं पता लगी। शाम में अखबार एक साइक्लो स्टाइल किया हुआ हाथ का, बड़ा अजीब गरीब सा, उस पता लगा। उसमें उन पुलिस वालों के नाम थे जिन्होंने गोली चलाई। जो जो वेपन्स फायर हुए कि सेवन पॉइंट सिक्स टू की राइफलें थी, ये फलाना था, कार्बाइन थी, ये नहीं थी, ये सारी जानकारियाँ उसमें दी गई। इतने लोग मारे गए, इतने लोग ये सब हुए। जहाँ जहाँ खून भरा था, गिरा था, वहाँ पर पुलिस वालों ने आग जला दी कि नष्ट हो जाएँ चिन्ह। रात में वहाँ नीचे नदी के में कोई एक पतली सी डोंगी थी, पतली सी नाव, कोई संन्यासी थे वो वैष्णव साधु, उनके साथ बैठकर हम और कुछ कश्मीर के लोग थे जिनका मैं कई बार जिक्र भी करता हूँ कि जिनसे संपर्क हुआ मेरा वहाँ अयोध्या में, वो उस उनसे संपर्क यहीं हुआ था इसी नाव में। तो हम लोग यमुना पार करके, ओ सरयू पार कर गए। वहाँ फिर हर धर्मशाला में, हर मंदिर में लोग ही लोग, सब कार सेवक भरे हुए थे। मैं काशीपुर के लोगों से वहाँ मेरी भेंट हुई। हमारे यहाँ से बाद में दो बार एमएलए रहे राजीव अग्रवाल, वो वहाँ मिले और लोग, कई लोग मिले हम लोग। और अगले दिन फिर वहाँ गोली चली, सब कुछ हुआ, मारे गए लोग हमारे। जिन्होंने गोली चलवाई थी उन्होंने पूरा हिसाब लगाया। जैसे आंदोलन करने वालों ने हिसाब लगाया, वैसे ही आंदोलन रोकने का प्रयास करने वालों ने, आंदोलन को नष्ट करने का प्रयास करने वालों ने हिसाब लगाया कि यादव प्लस मुस्लिम वोट इतने मिलेंगे और हमारी सत्ता आएगी। एक ऐसा व्यक्ति जो व्यक्तिगत रूप से अपने साथी का ध्यान रखता था, अपने जिसके लिए मशहूर था कि अगर वो गाड़ी से जा रहे हैं, नेताजी कहलाते थे, तो अगर कोई उनका अपना कार्यकर्ता जिसे वो पहचानते दिख गया तो तुरंत गाड़ी रुकवा के उससे बात करते थे। जिन्होंने गलत चीज़ों का या किसी ने उल्टी सीधी विरोध भी किए, बेनी प्रसाद वर्मा वगैरह को कई बार टोका भी कि तुम ये नहीं कर सकते, मतलब भाजपा के लोगों के भी प्रति सम्मान अगर वो करते थे तो वो गड़बड़ नहीं होने देते थे। उस व्यक्ति ने निजी हित के लिए राष्ट्र को पीड़ित किया है।
ये एक ऐसी बात है जो किसी सूरत क्षम्य है ही नहीं। यानी ये मेरे शत्रु की मृत्यु नहीं हुई है। दशहरे के दिन हुई, प्रभु राम की कृपा से हुई। प्रभु राम ने जिस दिन वध किया रावण का, उस दिन हुई या बाद में एक हफ़्ते बाद हुई, मुद्दा ये नहीं है। इन्होंने जो कार्य किया, वो भारत की के ताने बाने को तार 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 करने का कार्य है। ध्यान रहे, बिहार में दंगे हुए, उत्तर प्रदेश में दंगे हुए, दंगा शुरू कौन करता है? आखिर क्या वजह है कि दंगे वहाँ होते हैं जहाँ मुस्लिम बहुल क्षेत्र है? जहाँ चार मुसलमान हैं पूरे गाँव में, वहाँ दंगा क्यों नहीं होता? जहाँ भून के खा जाए हिंदू, वहाँ दंगा क्यों नहीं होता? दंगा वहाँ क्यों होता है जहाँ पच्चीस परसेंट है, तीस परसेंट है, जहाँ वो समूह में है? सारे संसार में है, कोई नई चीज़ नहीं है। अकेला मुसलमान होता है, एक परसेंट मुसलमान होता है तो उससे ज़्यादा डोसाइल, उससे ज़्यादा सौम्य सरल, उससे ज़्यादा शिष्टशालीन मेहमान नवाज़ कोई नहीं मिलेगा आपको। बिल्कुल फूल झड़ते हैं। सुना है उसके लबों से गुलाब झड़ते हैं। ये बात है तो चलो बात करके देखते हैं। किसी ऐसी बस्ती के मुसलमान से बात कीजिए जो संख्या में कम है, फिर देखिए उनके शैली। बाद में वो सारी उपद्रव होता है, क्योंकि वो मानसिकता है कि वो सारे संसार पर राज करने के लिए बनी। वो मानते हैं कि वो राज करने के लिए बने हैं, सारे संसार को उन्हें कमांड करना है, सारा संसार उनका दास बनने के लिए बना है, उन्हें जजिया लेने का हक है, उन्हें कुफ्र मिटाने का काम दिया गया है, उन्हें शिर्क खत्म करने का काम दिया गया है। वो हमारे मंदिर तोड़ेंगे, वो हमारे आचार्यों को मारेंगे, हमारे विश्वविद्यालयों को नष्ट करेंगे। तक्षशिला, नालंदा विश्वविद्यालय किसके थे? बौद्ध विश्वविद्यालय थे। किसने नष्ट किए? इस्लामी आक्रमणकारियों ने। तो जिन्होंने बख्तियारपुर बनाया, बख्तियार खिलजी के नाम पर, एक राक्षस के नाम पर, एक आक्रमणकारी के नाम पर, तो उनके आसपास वाले लोगों को इसकी समझ नहीं है कि ये क्यों कर रहे हैं, ये बख्तियार खिलजी की स्मृति को स्थिर करने का प्रयास क्यों कर रहे हैं, जो कि ऐसे लोग डेवलप कर रहे हैं। तो मुलायम सिंह जी मुझसे कम इस्लाम को समझते थे क्या? इस्लाम को भरपूर समझते थे, इसलिए उस इस्लाम का उपयोग अपनी राजनीति के पक्ष में करने के लिए उन्होंने ये काम किया। कोठारी बंधु जो मारे गए, ये दोनों बच्चे अपने माँ बाप के सिर्फ दो बेटे थे।
अयोध्या पहुँचने के लिए 200 किलोमीटर पैदल चलकर आए थे। आप उस ललक का अनुमान नहीं लगा सकते। इन्होंने जो ये उद्द की दाल में हद दादई वाली राजनीति तैयार की, तोती चोर बनाए, ऐसे लोग डेवलप किए। मैं अपने से वरिष्ठ के प्रति मुझे एक ऐसी बातें नहीं कहनी चाहिए, मगर ये बात नहीं कहेंगे, ये मेरे व्यक्तिगत नहीं, राष्ट्र के, राष्ट्र यानी हिंदू, उसके शत्रु की मृत्यु है। ये दूसरा रावण है जिसने हर तरह से बुरा किया। और ये मानसिकता कि मुसलमान लड़कों ने हथियार उठाने की बात की तो उनके हाथ में हथियार न पहुँचे या उनके हाथ में हथियार हैं तो शेष जो उनसे पाँच गुने उनके हाथ में उनसे पाँच गुने ज़्यादा हथियार पहुँचे, इसको दबोचा जाए, क्योंकि ये पहले राष्ट्र का देश का विभाजन कर चुके हैं। इस मानसिकता को तोड़ना है कि नहीं? देश को सुरक्षित रखना है कि नहीं? कुछ साल उत्तर प्रदेश में सरकार चल गई, किसी और की भी चल गई, कुछ साल कांग्रेस की भी चल गई, मगर अंततोगत्वा इस भारत को राष्ट्र की मूल धारा का भारत रखना है या इसको गंगा जमनी तहजीब के नाम पर और दजला फरात हावी कर देनी है इस गंगा पर, इसका ध्यान तो करना पड़ेगा। व्यक्तिगत हित के लिए आप कल्पना करें, पश्चिम उत्तर प्रदेश की जो जाट बेल्ट है, इसका इस्लामीकरण किसने किया? इस्लामियों के साथ जाटों के राजनीति को किसने जोड़ा? एक आर्य समाजी ने, जो दैनिक यज्ञ करता था, ऐसा व्यक्ति। तो व्यक्तिगत हितों से बड़े राष्ट्र के हित होते हैं, राष्ट्र बड़ा होता है। इस भाव को भूलने का परिणाम अफगानिस्तान है, पाकिस्तान है, बांग्लादेश है। तो आपको क्या लगता है, एक समय बड़ा जोरदार ढंग से ये बात कही जा रही थी कि पश्चिम उत्तर प्रदेश में हरित प्रांत बनाया जाए। अजीत सिंह जी की समझ में आ गया कि जिस दिन हरित प्रांत बनाया गया यहाँ का मुख्यमंत्री इस्लामी होगा, अजीत सिंह जी उसके जूते के फीते खोलने के काम करेंगे। वो ज़माने गए जब वो आपकी पालकी उठा रहे थे, अब तो सीधी कहते हैं कि हमने तुम्हारे लिए किया, अब तुम्हारा काम है, हमारे लिए करो। तो ये वो लोग हैं, इनका देहावसान इस ऐसे व्यक्ति का देहावसान है जिसने राष्ट्र को नष्ट करके, राष्ट्र को खंडित करके उसके टुकड़ों पर ताजमहल बनाने की कोशिश की। ताजमहल वो जो उसका निजी है।
इसलिए बीते हुए व्यक्ति को, जाते हुए व्यक्ति को उसकी मृत्यु पर शोक बिल्कुल प्रकट करने का दिन नहीं है। उल्लास नहीं कर सकते, प्रसन्नता व्यक्त नहीं कर सकते, तो भी इसका ध्यान रखें। और मैं एक बात समझ नहीं पा रहा हूं, बीजेपी के लोगों में होड़ लगी हुई है वहां जाकर श्रद्धांजलि देने के लिए। सपा का एक्सटेंशन बन गई है कि बीजेपी कुछ दिनों के लिए क्या मिलने वाला है? सपा का कौन सा वोट मिल जाएगा? मुसलमान तुम्हें वोट देंगे। इस्लामियों को इग्नोर मत करो, अवहेलित मत करो, मगर इस इस्लामियों की राजनीति को तो समझो, तुम्हें क्या मिलने वाला है? ऐसे फेंफे करके बात बुक्का फाड़ के रो रहे हैं जैसे बाप मर गया हो। ये कर क्या रहे हैं? राष्ट्र की पराजय जिसने सुनिश्चित की, ऐसे शत्रु को भूलना नहीं, किसी सूरत उसके पक्ष में खड़े होना नहीं। मुलायम सिंह गांधी से बड़े तो नहीं हैं, नेहरू से बड़े तो नहीं हैं, गांधी की बखें उधेड़ते हैं हम लोग सब। जिसको संदेह हो वो मेरे से नाम ले, मैं बताता हूं उसके बारे में। संघ का कोई भी व्यक्ति जो प्रातः स्मरण में गांधी का नाम ओटीसी में लेता, वो भी सब के सब अंदर से एक मनस्थिति के हैं। नेहरू के प्रति सबके मन में सजगता है, अटल बिहारी वाजपेयी को छोड़ के उनके बारे में नहीं कहता, बाकी सबके अंदर सजगता है। तो ये क्या उनसे बड़े हैं, मगर इन्होंने उनसे ज़्यादा हानि पहुंचाई। तो व्यक्तिगत हित अहित का मामला नहीं, ये मेरे नहीं हमारे राष्ट्र के शत्रु की मृत्यु है। इस पर्व पर राष्ट्र को फिर झिंझला झिंझला कर खटखटा रहा हूं। अपने शत्रु का बोध रखिए, भूलिए मत कि किसने राष्ट्र को हानि पहुंचाई थी।